हेलो किसान भाइयों, नमस्कार। कैसे हैं आप? आशा करते हैं आप सब बहुत अच्छे होंगे, बहुत अच्छे से ग्रो करते होंगे। YouTube channel smart fish farming में आप सभी का स्वागत है। मैं मत्स्य पालक, आपका दोस्त, आपका भाई आशीष यादव। किसान भाइयों, आज के वीडियो में हम आप सबको बताएंगे कि पानी के क्वालिटी को चेक करने के लिए, पानी के पैरामीटर को मेंटेन रखने के लिए कम से कम हमें अपने फार्म पे कौन-कौन सी मशीनें रखनी चाहिए। अब मशीनें तो बहुत होती हैं, pH, ammonia, TDS, DO, temperature, बहुत सारी मशीनें होती हैं। तो इस टाइप की कौन-कौन सी मशीनें हमारे पास प्रॉपर कंपलसरी अनिवार्य होती है रखना, वो आज हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। तो किसान भाइयों, अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं, मेरे वीडियो को आप पहली बार देख रहे हैं, तो प्लीज़ हमारे YouTube channel smart fish farming को सब्सक्राइब कर लीजिए। हम आपको वीडियो के माध्यम से Machli Palan से संबंधित इसी तरह नई-नई जानकारियां आप सबके साथ शेयर करते रहेंगे। तो किसान भाइयों, बने रहिए वीडियो के अंत तक। चैनल के एक छोटे से इंट्रो के बाद फिर आपको हम डिटेल से बताते हैं कि हमें अपने फार्म पे कौन-कौन सी मशीन मशीनें रखनी चाहिए वाटर पैरामीटर को मेंटेन करने के लिए। तो किसान भाइयों, चलिए हम आपको इस वाइट बोर्ड पे लिख के बताते हैं कि कौन-कौन सी मशीनें, कम से कम कौन-कौन सी मशीनें हमें अपने फार्म पे हमेशा रखनी चाहिए। तो देखिए, मशीनों में तो बहुत होता है। जैसे पहला हो गया आपका टीडीएस। टीडीएस टीडीएस का फुल फॉर्म होता है total total dissolve solid. TDS का मतलब होता है total dissolve solids. DO DO का फुल फॉर्म होता है डिजॉल्व ऑक्सीजन, डिजॉल्व ऑक्सीजन। तीसरा टेम्परेचर, अब टेम्परेचर का तो अब टेम्परेचर टेम्परेचर मतलब आप इसे तापमान कह सकते हैं, तापमान, ठीक है, तापमान, टीडीएस, डीओ, टेम्परेचर। अब एक जैसे और भी हो गया, जैसे पीएच, अमोनिया, ठीक है, ये कुछ मीटर होते हैं जो इसके बाद बहुत सारी चीज़ें चेक की जाती हैं, ट्यूराबिटी, सालिनिटी, इसके इसके बाद भी और भी चीज़ें आती है, लेकिन यही बहुत मैक्सिमम लोग यही रखते हैं। अब इसमें से अब टीडीएस क्या होता है ये आपको हम दूसरे वीडियो में बताएंगे, टोटल डिजॉल्व सॉलिड। डीओ क्या होता है, डिजॉल्व ऑक्सीजन, दूसरे वीडियो में बताएंगे, टेम्परेचर दूसरे वीडियो में बता देंगे। इसमें आ, ये टीडीएस को नापता है, ये डीओ डिजॉल्व ऑक्सीजन को नापता है, ये टेम्परेचर को नापता है, ये पीएच, ये अमोनिया। अब देखिए, कम से कम अगर दिखावे के लिए आप रखना चाहते हैं तो सारी चीज़ें रख सकते हैं आपके पास अगर पैसा है। बहुत ज़्यादा आप सिस्टमेटिक तरीके से फार्मिंग करना चाहते हैं तो सारी चीज़ें रख सकते हैं, है ना। बाकी चीज़ें देखिए, डीओ को छोड़ करके बाकी मीटर सस्ते में आता है। और कम से कम अगर आप पूछें, क्योंकि ये वीडियो कम से कम के लिए है कि कम से कम हमें क्या रखना पड़ेगा, तो कम से कम आपको पीएच कंपलसरी है, अमोनिया कंपलसरी है, ये दोनों मीटर, ये दोनों कंपलसरी है, यानी कि अनिवार्य है रखना, पीएच मीटर और अमोनिया मीटर। अब पीएच क्या नापता है, पीएच नापता है जैसे जैसे नापता है कि पानी कहीं ज़्यादा एसिडिक और ज़्यादा एल्काइन तो नहीं हो गया। पीएच घट रहा है तो पानी एसिडिक हो रहा, पीएच बढ़ रहा तो पानी अल्काइन हो रहा, ठीक है, ये नापता। और अमोनिया, अमोनिया क्या क्या होता है, पानी में घुलित अमोनिया को नापता है, जैसे कितना पीपीएम है, पार्ट ऑफ पर मिलियन, एक मिलियन में कितना है, तो ये अमोनिया नापता है जो मछली के वेस्टेज से बनता है। अब दोनों बहुत महत्वपूर्ण है, पानी का पीएच चेक करना और अमोनिया चेक करना, ये दोनों चीज़ें चेक करके आप पैरामीटर को कुछ हद तक कंट्रोल में ला सकते हैं, जिससे आपकी मछली को रोग ना लगे, ऑक्सीजन शॉर्टेज ना हो, कोई बीमारी ना हो, मछली का डेथ ना हो, दो चार मछलियाँ करके डेली मरे ना। तो ये पीएच और अमोनिया से आप ये सब काम चला सकते हैं कम से कम। और अधिक आपको रखना है तो टीडीएस की कोई उतनी ज़रूरी नहीं है, डीओ तो ज़रूरी है, लेकिन डीओ का मीटर थोड़ा कास्टली आता है। ये छोटे किसानों के लिए सूटेबल नहीं है क्योंकि ये कास्टली आता है। टेम्परेचर भी रख सकते हैं, टेम्परेचर भी कोई बहुत ज़्यादा मायने नहीं रखता, लेकिन पीएच और अमोनिया ज़्यादा मायने रखता है, डीओ भी ज़्यादा मायने रखता है, डिजॉल्व ऑक्सीजन, लेकिन डिजॉल्व ऑक्सीजन कास्टली आता है इसका मीटर। पीएच हो गया आपको हज़ार रुपये से लेकर के पंद्रह सौ रुपये में आपको बढ़िया पीएच मीटर मिल जाएगा, अमोनिया मीटर। पीएच भी लगभग एक हज़ार रुपये के आसपास आपको डिजिटल मीटर मिल जाएगा, एक हज़ार के आसपास, जो सौ दो सौ ऊपर नीचे फ्लैक्चुएट हो सकता है, है ना। ये दो ढाई हज़ार में आपका बढ़िया आ जाएगा। तीन हज़ार साढ़े तीन हज़ार कर लेंगे तो आपका एक फुल किट ही आ जाता है, नाइट्रेट, पीएच, अमोनिया, वो तीनों को नापता है। तो किसान भाइयों, पीएच और अमोनिया रखना बहुत ज़रूरी है अपने फार्म पे। तो किसान भाइयों, आशा करते हैं कि ये वीडियो देख करके आपको 100% श्योरली समझ में आ गया होगा कि अपने तालाब पे हमें कौन-कौन से मीटर को रखना आवश्यक होता है वाटर पैरामीटर को मेंटेन रखने के लिए। तो उसमें है पीएच और अमोनिया। तो अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, हमें सपोर्ट करें, जिससे कि हम आप सबके लिए Machli Palan से रिलेटेड नई-नई जानकारी आप सबके सामने लाते रहें, आपका knowledge day by day gain होता रहे, आप एक अच्छे फार्मर बन पाएँ। और किसान भाई, अगर आप Fish Farming की ट्रेनिंग लेना चाहते हैं तो आप हमारे व्हाट्सअप नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं। हमारा व्हाट्सअप नंबर आपको डिस्प्ले के बगल में मिल जाएगा। हम आपको बता भी देते हैं, हमारा व्हाट्सअप नंबर है six three eight six zero eight two seven zero four. यानी अगर इसको हम हिंदी में कहें तो तिरसठ छियासी जीरो बयासी सेवन जीरो फोर। और किसान भाई, ये नंबर जो है ये इन्फॉर्मेशन वाला नंबर नहीं है। अगर आपको इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप वीडियो पे कमेंट करिए। अगर आपको ट्रेनिंग से रिलेटेड बात करनी है, प्रोसेस जाननी है, ट्रेनिंग लेनी है तो आप इस नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं। इन्फॉर्मेशन वाली नंबर ये इसलिए नहीं है क्योंकि मेरे पास बहुत सारे फ़ोन आते हैं, तो सभी लोग को प्रॉपर टाइम दे पाना ये नामुमकिन है। दो चार लोग, दस लोग, बीस लोग को तो आदमी संभाल लेगा, लेकिन पचास लोगों को टाइम नहीं दे पाएगा, है ना। तो ये केवल ट्रेनिंग से रिलेटेड बात करिए। आपको अगर इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप वीडियो पे कमेंट कर दीजिए, अब मैं वहाँ से बता दूंगा। तो किसान भाइयों, अभी के लिए आपसे विदा लेते हैं। कल एक Fish Farming से रिलेटेड नए टॉपिक पे नई जानकारी लेकर के आप सबके सामने फिर उपस्थित होंगे। तो अभी के लिए नमस्कार, धन्यवाद।